जैपूर से इस वक्त की बड़ी खबर कारू कर लेते हैं बड़ी जानकारी है जैपूर से जहांपर मुख्य न्यायधीश के खिलाफ वकीलों ने शिकायत किये इसमें राश्चपती और CJI को एक लेटर लिखा है जैपूर ने प्रस्ताओ भी पारित किया है तो ये बड़ी और एहम जानकारी है आप तक पहुचा रहे हैं ये इस वक्त की बड़ी खबर है जैपूर से जहांपर मुख्य न्यायधीश के खिलाफ वकीलों ने शिकायत किये राश्चपती और CJI को लेटर लिखा है तो ये बड़ी खबर है हाला कि हाई कोर्ट बार एस्सोसिएशन जैपूर ने मुख्य नयायधीश M.M. शिरवास्तव के कारे प्रणाली पर सवाल खड़े किये हैं और इसके संबंध में बार एस्सोसिएशन ने राश्टपती द्रोपदी मुर्मू, चीफ जस्टिस आफ इंडिया यानि की CJI डीवाई चंद्रचून, प्रधान मंत्री नरेंध मोदी, किंद्वी कानून मंत्री अर्जुन रामेगवाल को एक शिकाइकती पत्र लिखा है इसके साथ ही बार ने हाई कोट प्रशासन के ओर से आयुजित दीपावली स्नेह मेलन समारों का बहिशकार कर दिया है दसल आज हाई कोट में दीपावली से पहले अंतिम कार्य दिवस था, अब हाई कोट 4 नवंबर को ही रूटीन सुनवाई करेगा अब ऐसे में परंपरा के अनुसार दीपावली से पहले अंतिम कार्य दिवस पर आयुजित स्नेह मेलन समारों में बार और बेंच मिलकर के भाग लेते आए अब सुप्रिम कोट के आदेशों की पालना नहीं हो रही है ये कहा जा रहा है और ऐसे में हाई कोट बार एसोसियेशन जैपूर के अध्यक्ष प्रहलाद शर्मा के ओर से कहा गया है कि सुप्रिम कोट ने 20 अप्रेल 2023 को डिस्टिक बार एसोसियेशन देहरादून वर्सेज ईश्वर शंडिले केस में निर्णाई देते वे कहा था वकीलों के समस्याओं के समाधान के लिए हाई कोट के स्तर पर एक ग्रिवेंसेस रिडर्सल कमेटी यानि कि शिकायत निवारान समीती का गठन होगा इस कमेटी में मुक्य नियाधिश, हाई कोट के दो सिनियर नियाधिश, बार काउंसिल के चेर्मेन, बार अध्यक्ष और महादिवक्ता होंगे हाई कोट ने सुप्रिम कोट को निर्देश पर 16 जनवरे 2024 को एक कमेटी का गठन भी किया था लेकिन आज तक इस कमेटी में एक भी बैठक नहीं होई, जबकि हाई कोट बार अपनी अलग-अलग समस्याओं को लेकर के मुख्य नियाएधिश को 9 रिप्रिजेंटेशन दे चुका है, आज तक हमारी समस्याओं के ओर ध्यान नहीं दिया गया है, इस बात को भी कहा गया अब वकील क्या मांग कर रहे हैं, ये भी बताते हैं, आपको देखें, शिकायत निवारन समित की नियमक बैठक की जाए, ये डिमांड है वकीलों की, हाई कोट की जो रोस्टर प्रणाली है, उसमें सुधार किया जाए, इसमें कॉजलिस्ट को रेगुलेट करें और अर्ज कांश अदालतों में ये सुविधा नहीं है, जहां VC की सुविधा है, वहां connectivity का issue इसको दुरुस्त करें, और जमानत याचिकाओं के लिए special bench गठित करने की मांग की गई है, ये भी वकीलों की डिमांड है, अब दरसल 3000 से जादा जमानत याचिकाओं पेंडिंग है, हाई को इसकाओं के लिए special bench का गठन करें, लेकिन उन्होंने हमारी समांग को भी नकारा, अब मुक्हिन आधीश के सकारे प्रणाली के चलते हमने high court प्रिशासन के दवारा आयोजित इसने हमिलन समारों का भहिशकार किया है, बार का कुई भी वकीले समारों में शामिल नहीं हुआ बार ने वकीलों के लिए अलग से इसने हमिलन समारों का आयोजन किया है, अलाकि इस गतिरोद को खत्म करने के लिए कई सीनियर इजवक्ताओं ने अपने अपने स्तर पर प्रयाज भी किये, लेकिन उनको कोई सफलता नहीं मिली है, और ये पूरा जो प्रक्रण है इससी को लेकर के प्रस्ताव भी पारित किया है, तो ये बड़ी खबर है जयापूर से, जहां पर मुक्य नय अधीश के खिलाफ वकीलों ने शिकायत की है, सीजी आई को एक लेटर लिखा है, हाई कोट ने इसने मिलन समारों का भहिशकार किया है, और हाई कोट बार एस्सोसियेशन प्रणाली उसमें सुधार हो, कॉजलिस्ट को रेगुलेट करें, अर्जेंट नेचर के केसेस को प्रात्मिक्ता दें, और इसमें बार का जो सुझाव है उसको भी शामिल करें, इसके अलावा फिजिकल और वीसी के जरिया हाई कोट को हाईब्रिट मोड में भी चलाया जिनको दुरुस्त किया जाएं, और जमानत याचिकाउं के लिए स्पेशल बेंच भी गठित की जाए, क्योकि तीन हज़ार से ज़्यादा जमानत की आचिकाउं के लिए स्पेशल बेंच का गठन किया जाया, समेत तमाम मांगे हैं, जिसको लेकर के आज इसनेह मेलन कारकम का बहिशकार किया गया है मुख्य नयाधीश के खिलाफ वकीलों ने शिकायत की है जिसमें रास्टपती और CGI को बाकायदा एक लेटर लिखा गया है वकीलों के द्वारा जिसमें हाई कोट के सनी हमिलन समारों का आज बहिशकार करते हुए अपनी इन मांगों को एक बार फिर साओ भी पारित किया है कि बड़ी खबर और बड़ी जानकारी जहपूर से आप तक पहुचा रहे हैं जहां पर मुख्य नयाधीश एमेम शिरवास्तों की कारे प्रणाली पर नाराज हैं वकील उस पर सवाल खड़े कर रहे हैं बार अस्योसियेशन ने राश्टपती केंदमोधी केंद्री कानून मंत्री इन सब को शिकायती पत्र लिखा है